हेलो फ्रेंड्स आप सभी का स्वागत थे अपने चैनल धरियल रिपोर्ट में दोस्तो अपने चैनल पर दिजाने वाले सभी जानकर है बिल्कुल समपुनन सटिक और कारगर होती है दोस्तो आज हम जानेंगे दालचिनी के बारे में दालचिनी के फाइदे किन-किन लोगों क कोई लेना चाहिए किन-किन लोगों कोई नहीं लेना चाहिए किन-किन रोगों में शानदार आपको रिजल्ट देगा इन सबी सवालों के जवाब हम आपको इसी वीडियो में देंगे दालचिनी का विज्यानिक नाम है सीने मैनन जेलक निकम ठीक है और इसका संस्क्रीट ये नाम है दालचिनी के फाइदे क्या-क्या है हम आपको बताते हैं पाचन के लिए E лишानदार दवा है दालचिनी जुकाम के लिए राम-बान स्त्री रोग में बहुत असरदारक है दालचिनी, खाने का स्वाध बढ़ाने के लिए हर घर में उप्योग ही होती ही दालचिनी, दालचिनी के कुछ अन्य शांदार लाब जो आप नहीं जानते होंगे, दालचिनी का पेड़ हमेशा हडा भरा तता छोटी जाड़ी जैसा होत है, दालचिनी के पेड़ से हमेशा शुगंद आती है, इसका उप्योग मसालो और दवा के रूप में किया जाता है, इसका तेल भी निकाला जा सकता है, दालचिनी के पेड़ के पत्तों का उप्योग खाने में मसाले की तरफ किया जाता है, उन्हें तेजपत्ता भी कहा जा पाचन के लिए एक शांदार दवा कैसे हैं आई यह जानते हैं पाचन में सुधार लाने के लिए जट्रसंबने दिकारों के लिए इन चार अलग-अलग तरीकों से डाल चिनी का उपयोग कर सकते हैं जिन लोगों को अपच पेट दर्द सीने में जलन महिसुस होने पर आप ड दाल चिनी काली मिर्च पाउडर और सहद मिलाकर बोजन के बाड देने से पेट की परिश्चानी नहीं होती कुछ लोगों को जी में चलना, उल्टी, दस्त रोकने के लिए दाल चिनी का पानी लिया जाता है कब्स और गेस की समझ से कम करने के लिए दाल चिनी के पत्तों के चुरन का काड़ा बनाकर दिया जाता है दाल चिनी जुकाम के लिए राम बाण कैसे आईए जानते है चुटकी बर दाल चिनी पाउटर में पानी में उबाल कर उसको डालने से उसी में चुटकी बर काली मिर्च पाउटर और सहथ डाल कर लेने से सरवी जुकाम गले के सुजन एवा मलेरिया कम हो जाता है स्त्री रोक में बहुत असरकारक है दाल चिनी गर्बाशाई की विकार और गनोरिया के दाल चिनी का उप्योग किया जाता है प्रसाओ के बाद एक महिने तक दाल चिनी का टुकड़ा चबाने से गर्ब दाणा को टाला जा सकता है दाल चिनी से माता के स्तन का दूद बढ़ता है गरबासरे का संकुचन होता है खाने का स्वाद बढ़ाने के लिए गरगरम उपयोगी दाल चिनी के से होती है वो भी जानते है दाल चिनी के पत्ते और छाल के उपयोग से केक, मिठाई और खानी का स्वाद बढ़ाया जाता है दाल चिनी का तेल इत्रे मिठाईयों और पे में उपयोग किया जाता है दाल चिनी के कुछ अन्य शांदार लाब जो शायद आप नहीं जानते होंगे वीर्य वुरुद्धी के लिए दालचिनी का पाड़र शुबर शाम गुन-गुने दूद के साथ ले ठंडी की वज़े से जिर्दध हो तो दालचिनी पानी के साथ पिसकर सर पर लगाए मुह की दुरगंद और दात की दवा में दालचिनी का उप्योग किया जाता है मुहां से कम करने के लिए दालचिनी का चूरण के साथ रस में मिलाकर चहरे पर लगाए जिन लोगों को पेट की समस्या है उसमें भी दालचिनी बहुत फाइदाकारक होती है दालचिनी के घटक पदात प्रोटीन, कार्भोहडरेट, फोस्फरस, सोडियम, पोटेशियम, थाइमेन, रिवोक फैमेन, नियासीन, विटामिन, एसी दालचिनी के स्वाद में तिक्खी मिठी होती है दालचिनी उस्ण, दीपन, पाचन, मुत्रल, कफना शक, स्तम्म तक गुण धर्मों वाली मन की बेचैनी कम करती है या कृत के कारियों में सुधार राती, स्मरन सकती बढ़ाती है सावदानी क्या क्या रखनी दालचिनी का उस्ण गुण धर्म है इसलिए गर्मी के दिनों में इसकal उपयोग बिल्कुल नहीं करना चाहिए दालचिनी से पित बढ़ता है मतलब जिन लोगों को पित की बीमारी, चाती में जलन होना, पसीना बना रहना इन सब में इन लोगों को नहीं उपयोग करना चाहिए और जिन लोगों की पित्य प्रकूर्तियों ने डोक्टर की सला के बिना दाल चेने का अपयोग बिल्कुल नहीं करना है दोस्तों जानकर ये अच्छे लगे तो वुडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कीजिए Thank You so much